हेलो एवरीवन, आज मैं आपको ऐसी चार टिप्स बताने वाला हूं जो आपको बहुत यूजफुल होंगी अगर आप JUDICIARY की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। सबसे पहली टिप, लिमिटेड रिसोर्सेज। हमें कोशिश करना है कि हम अपने रिसोर्सेज को जितने कम से कम रख सकें उतना ज़्यादा अच्छा है। हमें मल्टीपल कोचिंग के नोट्स को रेफर नहीं करना है, मल्टीपल बुक्स को रेफर नहीं करना है, किसी भी एक रिसोर्स पे स्टिक होना एंड उसे ही रीड करना है, क्योंकि आपको मार्केट में बहुत सारे नोट्स एंड बुक्स मिल जाएंगी एंड अगर आप सबको रेफर करने लगे ना तो आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे एंड बाद में रिवीजन भी नहीं कर पाएंगे। सेकंड टिप है हमारी मल्टीपल रिवीजन्स। ये टिप हमारी फर्स्ट टिप से लिंक्ड है। मैंने आपको बताया फर्स्ट टिप में कि हमें किसी भी एक रिसोर्स को रेफर करना है। सेकंड टिप ये कहती है कि हमें उसी रिसोर्स को मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है instead of referring multiple resources. कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है, आप किसी भी एक रिसोर्स को रेफर करिए एंड उसे ही मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिए, ताकि जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप एग्जैक्टली रिकॉल कर पाएँ कि आपने क्या चीज़ कब कहाँ पढ़ा हुआ था। थर्ड टिप है हमारी recent judgments and legal updates. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जितने भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं उन्होंने लगभग सेम रिसोर्सेज ही रेफर किए होंगे एंड जो आपके आंसर होंगे एंड उनके आंसर्स में जो डिफ्रेंशिएट करेंगे, जो आपको एज देंगे आपके आंसर्स में, वो होंगे रीसेंट जजमेंट्स। पर्टिकुलरली मैं बात कर रहा हूँ मेंस के आंसर में। जब आप अपने मेंस के आंसर में रीसेंट जजमेंट डालेंगे या कोई भी लीगल डेवलपमेंट हुआ है रिसेंटली, अगर आप उस चीज़ को ऐड करेंगे तो वो आपको एज देगा एंड कंपेरेटिवली आपको मार्क्स थोड़े से ज़्यादा मिलेंगे, ultimately which will lead to your selection. Fourth tip है प्रैक्टिस। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अक्सर होता है कि हम पढ़ लेते हैं चीज़ें, रिवाइज कर लेते हैं और हो सकता है आप अपने आंसर्स को एज देने के लिए रीसेंट डेवलपमेंट्स भी नोट कर लें, उन्हें भी याद कर लें, बट जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। आपको उसका प्रेशर नहीं पता होगा एग्जाम में लिखते टाइम क्या फील होता है या किस तरीके से आप आंसर राइटिंग को अप्रोच करते हैं। तो फोर्थ जो कि कभी इग्नोर नहीं करना है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए भी है as well as for prelims. जब तक आप एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपको क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं आएगा। कहने के तो ये बहुत ही छोटी छोटी टिप्स हैं, बट अक्सर ये टिप्स फॉलो नहीं कर पाते हैं एस्पिरेंट्स। एंड अगर मैं आपको ऐसा कोई सोल्यूशन बता दूं जिससे कि आप इन चारों टिप्स को फॉलो कर पाएँ तो वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। सो अगर आप पीडब्ल्यू के JUDICIARY वाले बैचेस में एनरोल कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अभी इनके कोर्सेज पर अप टू 65% तक का डिस्काउंट चल रहा है इंडिपेंडेंस डे ऑफर की सेल में। जो भी मैंने आपको चारों टिप्स बताई हैं उनको फॉलो करने के लिए हर एक तरीके की गाइडेंस मिलेगी इन बैचेस में। इनका बहुत ही फेमस बैच है Neeti 3.0 JUDICIARY Batch, जिसका प्राइस ऑलमोस्ट 50,000 रुपीज़ था, बट ये अभी आपको सेल में 17,999 में देखने को मिलेगा। Abhiyojan Rajasthan APO 2024 Batch, जिसका प्राइस ऑलमोस्ट 10,000 रुपीज़ था, बट ये आपको अभी ऑफर में सिर्फ 4,499 में देखने को मिलेगा। Abhiyojan Bihar APO 2024 Batch, जिसका प्राइस भी ऑलमोस्ट 10,000 रुपीज़ था, ये भी आपको 4,499 में देखने को मिलेगा। इन बैचेस के अलावा राजस्थान, गुजरात एंड Chhattisgarh Judiciary की टेस्ट सीरीज़ भी अगर आपको ज्वाइन करना है प्रैक्टिस के लिए, जो कि है हमारी फोर्थ टिप, प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा करना है तो इसके लिए आप इन टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं।
इनका प्राइस भी ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड रुपीज़ था, बट ये आपको लगभग तीन से चार हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलेंगी। इन प्राइजेस के अलावा अगर आपको और थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा कूपन कोड MAD1000 use कर सकते हैं, आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा थाउजेंड रुपीज़ का। सो, इन चारों टिप्स को बिल्कुल भी मत भूलिएगा एंड ट्राई करिए, आप इन्हें फॉलो ज़रूर करें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.